अस्सलाम वालेकुम, स्वागत है आपका मेरे चैनल पर जिसका नाम है AtoZ Cad & Construction। आज के इस वीडियो में मैं आपको एक 32 बाई 41 का PLAN बताने वाला हूँ, जिसमें मैंने काफ़ी बढ़िया 3BHK सेट किया है विद CAR PARKING के साथ। साथ ही साथ मैंने एक DRAWING ROOM भी दिया है, आप चाहे तो इसको सिट आउट में भी कन्वर्ट कर सकते हो। तो इसमें मैंने काफ़ी बढ़िया सा हर चीज़ सिस्टमेटिकली सेट किया है एज़ पर क्लाइंट के रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो आप चाहे तो इसको 30 बाई 40 में भी इसको यूज़ कर सकते हो, बस थोड़े से इसके डायमेंशन वगैरह आप इसको एडजस्ट करना होगा। तो चलिए डायरेक्टली आपको मैं PLAN उसके कुछ डिटेल वगैरह आपको एक्सप्लेन करता हूँ। PLAN शो करने से पहले कहना चाहूँगा, अगर आप नए व्यूवर्स हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि मेरा लेटेस्ट वीडियो जो भी अपलोड हो वो आपसे मिस ना हो। अगर आपको कोई पर्सनली PLAN वगैरह बनाना हो तो मुझे इस नंबर पे कांटेक्ट कीजिए। प्लॉट के डिटेल्स और रिक्वायरमेंट क्लियरली बता दे तो आने वाले वीडियोस में इंशाल्लाह मैं आपको PLAN बना के ज़रूर शो करूँगा। तो पर्सनली PLAN के लिए कुछ नॉर्मल से चार्जेस है, वो आप मुझे कांटेक्ट करके पूछ सकते हो। और अगर आप यूट्यूब पे कोई PLAN वगैरह सर्च कर रहे हो तो मेरे यूट्यूब चैनल पे जाके आप सर्च कीजिए। मैंने काफ़ी सारे PLAN बनाकर आप लोगों के लिए अपलोड किया है और काफ़ी सारे कैटेगरीज में, जैसे कमर्शियल, रेसिडेंशियल, अपार्टमेंट टाइप के मैंने काफ़ी सारे PLAN बनाए हैं। और कम से कम प्लॉट में मैंने काफ़ी बढ़िया से बढ़िया PLAN बना के आप लोगों के लिए अपलोड किया है, तो आप एक बार इसको ज़रूर देख लें। और अगर आप ये वीडियो मेरे फेसबुक पेज पे देख रहे हो तो मेरे फेसबुक पेज को फॉलो ज़रूर करें। तो चलिए मैं आपको डायरेक्टली PLAN और उसके भी डिटेल वगैरह आपको शॉर्टली एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे फ्रंट साइड इसकी 30 फीट की रोड है। यहीं पे मैंने बेसमेंट के कुछ स्टेप्स वगैरह शो किए, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे होंगे। मैंने यहाँ पे 3 से 4 स्टेप्स ले लिए हैं। आप अपने बेसमेंट की हाइट के हिसाब से इसको डिवाइड कर लें। तो फर्स्ट आपको मैं इसका साइड बैक बताता हूँ कि साइड बैक कहाँ पे छोड़ दिया गया है जो वेंटिलेशन के लिए। सिर्फ इसको राइट साइड एक यहाँ पे 1.5 फीट का साइड बैक छोड़ दिया गया है जो एज पर क्लाइंट के हिसाब से है। तो जितनी ज़्यादा जगह हो उतनी यूज़ करके इसके अंदर जो 3 BED ROOM, CAR PARKING के साथ और DRAWING ROOM के क्लियरली उनकी रिक्वायरमेंट थी, तो उन्हीं के हिसाब से मैंने बनाया है। तो चलिए मैं आपको डायरेक्टली शो करता हूँ। तो ये देखिए, यहाँ पे यहाँ पे आपको क्लियरली फ्रंट साइड यहाँ पे पार्किंग मिल रही है जो 10 फीट इंटू 10 फीट में आपको क्लियरली ये स्क्वायर एक पार्किंग मिल रही है। तो आपको ये 9 इंच भी इंक्लूड हो रहा है इसमें, तो 10 फीट 9 इंच इजीली मिल जाएगा। लेकिन आप गेट वगैरह लगाने के बाद में आपको क्लियरली इनसाइड तो आपको 10 फीट बाई 10 फीट स्क्वायर मिल जाएगी। तो यहीं पे मैंने इसके स्टेयर्स लिए जो बिल्कुल इसके फ्रंट में है, जो continuously floor by floor continue होंगे। मैंने इसमें 18 स्टेप लिए हैं। अब अपने स्लैब के हिसाब से कम ज़्यादा चाहे तो भी इसको ले लीजिए और इसका एक राइजर थिकनेस आप इसमें डिवाइड करके एडजस्ट कर लें। उस लैंडिंग के नीचे आप चाहे तो एक्स्ट्रा टॉयलेट वगैरह आउटसाइड बना सकते हो।
तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपको दो डोर लग रहे हैं, एक डायरेक्टली आपको हॉल में आने के लिए है, एक आपको DRAWING ROOM में आने के लिए है। आप चाहे तो इसको सिट आउट भी कह सकते हो। तो यहाँ पे मैंने तीन फीट का ये डोर लिया है सिट आउट का, और यहाँ पे मैंने इस तरफ दो विंडो प्रोवाइड किया है। आप चाहे तो फ्रंट साइड एक विंडो भी रख सकते हो। यहाँ पे एक मैंने जो डॉटेड लाइन जो शो किया है, इस तरफ आप इस तरफ से आप डायरेक्टली हॉल में आ सकते हो। ये तो ये आर्च है। और यहाँ पे मैंने साढ़े तीन फीट का मेन डोर लिया है जो डायरेक्टली आपको हॉल में आने के लिए। हॉल का डायमेंशन देखिए आपको क्लियरली आपको बाईस फीट तीन इंच ऐसे में बारह फीट का काफ़ी बढ़िया हॉल मिल रहा है। और इस हॉल में मैंने यहाँ पे इस तरफ विंडो लिया है। आप चाहे तो एक एक्स्ट्रा यहाँ पे भी आप चाहे तो स्टेयरकेस के नीचे एक प्रोवाइड कर सकते हो। तो यहाँ पे इस कॉर्नर पे मैंने यहाँ पे एक डोर प्रोवाइड किया है जो एक बेडरूम का है, जिसका डायमेंशन आपको दिख रहा होगा नौ फीट छः इंच, ऐसे में दस फीट का ये बेडरूम है। इस तरफ यहाँ पे मैंने फ्रंट साइड इसका विंडो लिया है, आप चाहे तो इस तरफ भी ले सकते हो। इस तरफ अपना साइड बैक डेढ़ फीट छोड़ दिया गया है। DRAWING ROOM का भी डायमेंशन देखिए आठ फीट दो इंच, ऐसे में दस फीट का ये डायमेंशन है। तो काफ़ी बढ़िया सा डायमेंशन इसमें मिल रहा है। इस तरफ आप चाहे तो हॉल में यहाँ पे सोफ़ा सेट वगैरह सेट कर सकते हो। इसी के बिल्कुल अपोजिट मैंने यहाँ पे टीवी के लिए इस वॉल को सेलेक्ट किया है। और यहाँ पे एक चार फीट का मैंने एक आर्च प्रोवाइड किया है जो डायरेक्टली आपको किचन में और बेडरूम वगैरह में जाने के लिए एक वे है, जो आपको पैसेज मिलेगा तीन फीट का। राइट साइड और लेफ्ट साइड आपको डोर मिल रहे हैं जो बेडरूम के डोर है। राइट साइड अगर जाएंगे तो आपको साढ़े दस फीट बाई बारह फीट का आपको एक काफ़ी बढ़िया सा बेडरूम मिलेगा। और इस बेडरूम में मैंने यहाँ पे इस तरफ डेढ़ फीट की तरफ साइड बैक मैंने छोड़ा है, वहाँ पे मैंने विंडो लिया है। और यहाँ पे लेफ़्ट साइड आपको ये बेडरूम में आने के बाद में आपको MASTER BED ROOM मिलेगा, जिसका डायमेंशन भी सेम है, साढ़े दस फीट बाई बारह फीट है। और इस तरफ मैंने एक छोटा सा एक वार्डरोब लिया है। और इस तरफ इसमें अटैच डब्ल्यू सी मैंने प्रोवाइड किया है, जिसका डायमेंशन छः फीट आठ इंच, ऐसे में तीन फीट नौ इंच का ये क्लियरली इन इसका डायमेंशन है। इस तरफ आप चाहे तो इसका वेंटिलेटर ले सकते हो, क्योंकि बैक साइड मैंने टूटी जगह इसको यूज़ किया है। तो यहाँ पे जो बिल्कुल इसी आर्च के फ्रंट साइड में किचन है। किचन का डायमेंशन देखिए सात फीट चार इंच, जैसे में आठ फीट छः इंच का एक किचन है। इस तरफ मैंने नाइन इंच का छोटा सा एक वार्डरोब लिया है किचन में, तो यूज़ करने के लिए ईजी हो जाएगा कुछ भी। इस तरफ यहाँ पे किचन का प्लेटफॉर्म है, इस तरफ सिंक है और इस तरफ एक विंडो आप चाहे तो इस तरफ ले सकते हो। थोड़ा सा ये विंडो मिस हो गया है, लेकिन आप चाहे तो इस तरफ तीन फीट का एक विंडो ले सकते हो।
और यहाँ पे एक मैंने एक डोर प्रोवाइड किया है जो डायरेक्टली आपको यूटिलिटी में आएगा। तो यूटिलिटी है और यहाँ पे जो डॉट डॉट लाइन मैंने ब्लू कलर के शो किया है, ये ओपन टू स्काई आप कटआउट रखी है ताकि इस तरफ नीचे वेंटिलेशन ईजिली आए, ताकि इस तरफ जो विंडोज़ है, वेंटिलेटर्स है, जो भी इसका वेंटिलेशन का प्रॉब्लम है इससे ये सॉल्व हो जाएगा, क्योंकि टोटली जगह इसको यूज़ है तो कहीं ना कहीं ये कटआउट लेना ज़रूरी था। तो ये आपको ये यूटिलिटी आपको क्लियरली तीन फीट नौ इंच आपको क्लियर इनर टू इनर आपको मिल रही है। और यहाँ पे एक कॉमन मैंने डब्ल्यू सी बाथ भी प्रोवाइड किया है जो डायरेक्टली आपको इस तरफ से आके इसको यूज़ कर सकते हो यूटिलिटी में से। इसका डायमेंशन सात फीट दो इंच ऐसे में तीन फीट नौ इंच का ये आपको क्लियरली ये डब्ल्यू सी बाथ कॉमन मिल रहा है। आप चाहे तो इसको आठ फीट भी कर सकते हो। साइज़ में आप इसको ईजिली आठ से नौ फीट भी ईजिली ले सकते हो। और इस तरह बैक साइड मैंने इसका वेंटिलेटर प्रोवाइड किया है, क्योंकि इस तरह मैंने डेढ़ फीट साइड बैक छोड़ा है, यहाँ पे मैंने इसका डायमेंशन भी शो किया है। और आउटर से आउटर आप क्लियरली देख सकते हो बत्तीस फीट इसका डायमेंशन है और यहाँ से आउटर से आउटर फोर्टी वन फीट। तो ये thirty two by forty one में ये 3BHK प्लस एक सिट आउट और यहाँ पे पार्किंग वगैरह आपको इस PLAN में दिख रहा है। तो मैंने काफ़ी काफ़ी हद तक जिन्होंने मतलब क्लाइंट ने रिक्वायरमेंट दी थी उसी उसी के हिसाब से मैंने ये बनाया है। फिर भी अगर आपका प्लॉट इससे थोड़ा साइज़ में कम छोट कम और ज़रा ज़्यादा है तो आप अपने हिसाब से इसको एडजस्ट कर लें। थर्टी बाई फोर्टी में भी आपको इजीली इसमें एडजस्ट हो जाएगा अगर टोटल आप जगह यूज़ करते हैं तो। तो थोड़ा सा अगर वेंटिलेशन में जो प्रॉब्लम है थोड़ा सा क्या है, आप इसमें साइड बैक या फिर बीच में डक वगैरह लेके उसको सॉल्व कर सकते हो। और इसी को कंटिन्यूसली आप फ्लोर बाय फ्लोर कंटिन्यू लेना चाहे तो भी आप ले सकते हो। तो उम्मीद है ये PLAN आपको ज़रूर पसंद आएगा। पसंद आने पे इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें और कुछ सजेशन वगैरह देना चाहे तो कमेंट के थ्रू मुझे दे सकते हो। तो फ़िलहाल के लिए बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह मैं आपको इसमें इस PLAN में कहाँ पे कॉलम आना चाहिए वो आपको मैं शो करूँगा। तो फ़िलहाल के लिए बस इतना।